किसान भाई बहनों, नमस्ते नमस्ते। मेरे लिए खुशी की बात है कि आज मुझे देश भर के 600 जिलों के कृषि विज्ञान केंद्र केवीके एवं देश के विभिन्न गांवों में स्थित 2 लाख कॉमन सर्विस सेंटर पर जो हमारे किसान भाई बहन मौजूद है, जो आज हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनसे उनके अनुभव जानने का, उनकी बातें सीधे सीधे सुनने का एक दुर्लभ अवसर आज मुझे प्राप्त हुआ है। आप समय निकाल करके आए, एक उत्सव का माहौल बना करके बैठे हैं और मैं यहां मेरे टीवी स्क्रीन पे देख रहा हूं आपके चेहरे की मुस्कान, आपका उमंग, उत्साह मेरे लिए बहुत ही खुशी का दिवस है आज। किसान हमारे अन्नदाता हैं, वे लोगों को भोजन देते हैं, पशुओं को चारा देते हैं, सारे उद्योगों को कच्ची सामग्री देते हैं। देश की खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने का पूरा श्रेय हमारे किसान भाइयों और बहनों को जाता है। भारत खाद्यान्न के मामले में आत्मनिर्भर हो, इसके लिए हमारे किसान भाइयों बहनों ने अपना खून पसीना एक कर दिया। लेकिन समय के साथ किसान का अपना विकास धीरे धीरे सिकुड़ता चला गया। शुरू से ही देश के किसानों को उनके नसीब पर छोड़ दिया गया। हर सोच को बदलने के लिए एक निरंतर प्रयास की जरूरत थी, वैज्ञानिक प्रयास की जरूरत थी। प्रगतिशील किसानों को आगे ला करके किसानों के बीच में बदलते हुए युग के अनुसार बदलाव के लिए प्रयास करने की जरूरत थी। लेकिन उस काम में हमने बहुत साल विलंब कर दिया।
पिछले 4 सालों में हमने जमीन के रखरखाव से लेकर के उत्तम क्वालिटी के, अच्छी क्वालिटी के बीज तैयार हो, किसानों के लिए प्राप्त हो, बिजली पानी से लेकर के बाजार उपलब्ध कराने तक एक संतुलित और व्यापक योजना के तहत कार्य करने का हमने भरसक प्रयास किया है। और हमने तय किया कि 2022 तक देश के किसानों की आय 2 गुना करने का लक्ष्य लेकर के आगे बढ़ना है, किसानों को साथ लेकर के आगे बढ़ना है, सरकार की पुरानी नीतियों में बदल करके आगे चलना है, जहां जहां कठिनाई है उन दूर कर करके आगे बढ़ना है, जहां जहां पर रुकावटें हैं उसको खत्म करके आगे बढ़ना है। और जब हमने किसानों की आय दोगुना करने की बात की तो बहुत लोग ऐसे थे जिन्होंने उसका मजाक उड़ाया, ये तो संभव नहीं है, ये तो मुश्किल है, ये कैसे हो सकता है, निराश करने का एक वातावरण बना दिया। लेकिन हमने तय किया, देश के किसान पर मेरा भरोसा था, अगर हमारे देश के किसान के सामने कोई लक्ष्य रखा जाए, आवश्यक वातावरण पैदा किया जाए, बदलाव लाया जाए, तो मेरे देश का किसान रिस्क लेने को तैयार है, मेहनत करने को तैयार है, परिणाम लाने को तैयार है और भूतकाल में उसने करके दिखाया है। हमने इसे पूरा करने के लिए लक्ष्य निर्धारित किया और उस दिशा में आप सबको, किसानों को साथ लेकर के आगे बढ़ने का निरंतर प्रयास चल रहा है। इस काम को प्राप्त करने के लिए मुख्य रूप से 4 बिंदुओं पर बल दिया जा रहा है। पहला है, किसान को जो लागत आती है, कच्चे माल की लागत आती है, वो कम से कम कैसे हो। दूसरा, वो जो पैदा करता है, जो उपज करता है, उसका उचित मूल्य मिले। तीसरा, किसान जो पैदा करता है, जो उपज करता है, उसकी बर्बादी रुक जाए। और चौथा, किसानी के उपरांत आमदनी के लिए वैकल्पिक स्रोत तैयार हो।
देश के किसानों को फसलों की उचित कीमत मिले, इसके लिए इस बार के बजट में सरकार ने एक बहुत बड़ा फैसला किया। सरकार ने तय किया कि अधिसूचित फसलों के लिए एमएसपी उनकी लागत का कम से कम 1.5 गुना घोषित किया जाएगा। इसमें बहुत सारी चीजों का समावेश किया गया है और मैं आपको बताता हूं, एमएसपी के लिए जो लागत जोड़ी जाएगी उसमें दूसरे श्रमिकों के परिश्रम का मूल्य जोड़ा जाएगा, मवेशी और मशीन पर जो खर्च किया जाएगा वो भी जोड़ा जाएगा, बीज और खाद का जो खर्च होगा वो भी जोड़ा जाएगा, सिंचाई का खर्च भी जोड़ा जाएगा, राज्य सरकार जो जो लैंड रेवेन्यू देते हैं वो भी जोड़ा जाएगा, वर्किंग कैपिटल पर जो ब्याज देना पड़ता है वो भी जोड़ा जाएगा, लीज ली गई जमीन के लिए दिया गया किराया भी उसमें जोड़ा जाएगा। ये सब एमएसपी में शामिल है। इतना ही नहीं, किसान जो अपनी मेहनत करता है और उसके परिवार के सदस्य जो मेहनत करते हैं, उस मेहनत का भी मूल्य निर्धारित करके लागत के अंदर उसको भी जोड़ा जाएगा और उसके आधार पर एमएसपी तय किया जाएगा। कृषि के लिए सरकार बजट में एक निश्चित फंड आवंटित करती है। पिछली सरकार के 5 वर्षों में कृषि के लिए बजट आवंटन 1,21,000 करोड़ रुपए का था, जिसे 2014 से 19 के लिए बढ़ाकर करीब करीब हमने इस 5 साल के लिए इसको 2,12,000 करोड़ कर दिया। यानी करीब करीब कृषि के लिए बजट डबल कर दिया। यह किसानों के कल्याण के प्रति हमारी सरकार की प्रतिबद्धता को साफ साफ दिखाता है। आज देश में न सिर्फ अनाज का बल्कि फल, सब्जियां और दूध का रिकॉर्ड उत्पादन हो रहा है। हमारे किसान भाइयों ने पिछले 70 साल के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए, एक नया रिकॉर्ड बना दिया है। पिछले 48 महीनों में कृषि के क्षेत्र में अभूतपूर्व प्रगति हुई है।
वर्ष 2017-18 में खाद्यान्न उत्पादन करीब करीब 280 मिलियन टन से अधिक हुआ है, जबकि 2010 से 2014 तक पिछली सरकार के दरमियान एवरेज औसत वो 250 मिलियन टन के आसपास रहा था। इसी तरह दलहन के क्षेत्र में भी औसत उत्पादन में 10.5% 10.5% एवं बागवानी के क्षेत्र में 15% यानी कि 15% की वृद्धि दर्ज की गई है। ब्लू रिवॉल्यूशन या नीली क्रांति के अंतर्गत मछली पालन के क्षेत्र में 26% 26% वृद्धि हुई है, तो दूसरी ओर पशुपालन व दुग्ध उत्पादन के क्षेत्र में करीब 24% 24% की वृद्धि हुई है। हमारा प्रयास है कि किसानों को खेती की पूरी प्रक्रिया में हर कदम पर मदद मिले, यानी बुआई से पहले और बुआई के बाद भी और फसल कटाई के बाद भी। सीधे तौर पर कहें तो फसलों के तैयार होने से लेकर बाजार में उसकी बिक्री तक, यानी बीज से लेकर बाजार तक सरकार कैसे मदद रूप हो सकती है, कैसे सुविधा बढ़ा सकती है, कैसे किसान को न्याय दिला सकती है, इसके लिए निर्णय किए जा रहे हैं, योजनाएं बनाई जा रही हैं। किसान कल्याण के लिए एक पूरी व्यवस्था बने, उस दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं। बुआई से पहले किसान यह जान पाए कि किस मिट्टी पर कौन सी फसल उगानी चाहिए, उसके लिए सॉइल हेल्थ कार्ड शुरू किया गया। एक बार जब ये पता चल जाए कि क्या उगाना है, तो फिर किसानों को अच्छी क्वालिटी के बीज मिले और पूंजी की समस्या से गुजरना न पड़े। इसके लिए किसान ऋण व्यवस्था की गई, किसान क्रेडिट कार्ड का दायरा बढ़ाया गया।
पहले खाद के लिए लंबी लंबी कतारें हुआ करती थी, लेकिन अब किसानों को यूरिया और अतिरिक्त खाद लेने के लिए वो आसानी से प्राप्त हो रहा है, कालेबाजारी नहीं करनी पड़ रही है। आज किसानों के लिए 100%, 100% नीम कोटिंग वाला यूरिया देश में उपलब्ध है। बुआई के बाद जरूरत होती है सिंचाई की। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के तहत आज देश भर में करीब करीब 100 सिंचाई परियोजनाएं पूरी की जा रही हैं। हर खेत को पानी मिले, इस लक्ष्य के साथ आगे बढ़ रहे हैं। किसानों को फसल में किसी भी तरह का जोखिम ना हो, इसके लिए आज फसल बीमा योजना है। फसल कटाई के बाद जब किसान का उत्पाद बाजार में पहुंचता है, उसमें उसे अपने उपज की सही कीमत मिले, इसके लिए ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ई नाम शुरू किया गया है, ताकि किसानों को अपनी उपज का पूरा पैसा मिल सके। और सबसे बड़ी बात कि अब बिचौलिए किसानों का प्रॉफिट हजम नहीं कर सकते, मार नहीं खा सकते, कटकी नहीं कर सकते। आइए देखते हैं इन योजनाओं से हमारे किसान भाई बहनों को क्या लाभ मिला, उनके जीवन में क्या बदलाव आया, और उन्हीं के मुंह से सुनेंगे, उन्हीं के अपने अनुभव से सुनेंगे तो शायद और देश के किसानों को भी एक अवसर मिलेगा कि हाँ, अगर वहां का किसान ये कर सकता है तो मैं भी कर सकता हूं। आज मेरे सामने सबसे पहले छत्तीसगढ़ के कांकेर, जो कि आदिवासी क्षेत्र हैं, वहां के हमारे कुछ किसान भाई बहन मेरे सामने हैं। मैं सबसे पहले कांकेर के किसान भाइयों से उनकी बात, उनके अनुभव, उनकी उत्साहजनक बातें सुनना चाहता हूं। नमस्ते जी। हाँ, कांकेर के भाई बहन बताइए, किसान वहां के।
जय जोहार सर।
जय जोहार।
मैं श्रीमती चंद्रमणि कौशिक, ग्राम पोस्ट कन्हारपुरी।
क्या क्या शुभ नाम?
जी, चंद्रमणि कौशिक सर।
चंद्रमणि जी, हाँ बताइए।
जी ग्राम पोस्ट कन्हारपुरी, जिला कांकेर की रहने वाली हूँ। और हम लोग पहले दो एकड़ में धान लगाते थे सर, उसमें ज़्यादा हम लोग को बेनिफिट नहीं मिलता था, मतलब 15 से 20 हज़ार हमको आमदनी होता था और हमारे परिवार को उसमें संतुष्टि नहीं होता था। और फिर हम लोग बाद में गांव में 10-15 महिला मिल के एक समूह जोड़े, उसमें कांकेर में सीताफल बहुत अधिक, जिसे दिल्ली में शरीफा के नाम से जाना जाता है सर। और हम उसी प्रोजेक्ट पर काम करने लगे तो भी कोचिया लोग वहाँ 25 किलो सीताफल को 60-50 में हमको ठग के ले जाते थे। फिर हम लोग आत्मा कृषि आत्मा परियोजना से हम लोग जुड़े। उसके बाद हम लोग को जो 50 रुपए मिलता था उसमें हम लोग अभी सीधा 700 रुपए मुनाफा कमाते हैं सर। और इसी तरह हमारे साथ में अभी 300 महिलाएं जुड़ी हैं और हम लोग को आत्मा परियोजना से फल तोड़ाई, ग्रेडिंग और बॉक्स में सीताफल भर के ले जाते हैं रायपुर में बेचने के लिए सर। और जो पल्प मशीन है, और मेरे साथ और भी मेरे ग्रुप के साथी महिलाएं हैं, उधर पल्पिंग मशीन है सर। और ये हमारा पल्प है, हम लोग पल्प निकालने का भी काम करते हैं सर। आइसक्रीम बनाने का ट्रेनिंग दिए हैं, ये हम लोग का आइसक्रीम भी है सर। आप दूर में हो सर, नहीं तो फिर हम आपको टेस्ट भी करा लेते सर।
चंद्रमणि जी, आपकी पढ़ाई क्या हुई?
8वीं सर।
8वीं कक्षा थी और आप इतना बढ़िया बोल लेती है, बीच बीच में अंग्रेजी शब्द भी बोल लेती है।
जी।
ये सीताफल भी लेके बैठी है क्या आप, कि वो बॉक्स है?
बॉक्स है सर, इसी में ले जाते हैं रायपुर, दुर्ग, भिलाई सर।
हाँ, और पहले की तुलना में आय कितनी बढ़ गई आपकी?
अभी 2 गुनी हो गई है सर।
अच्छा, और जो महिलाएं आपके साथ काम करेंगी उनकी आय भी बढ़ गई होगी।
जी सर।
देखिए, मैं किसान भाइयों में ये दिखाता है कि मूल्य वृद्धि से, वैल्यू एडिशन से, जो पहले माल जैसा होता था वैसा बाजार बेचते थे तो कितना नुकसान होता था, और थोड़ा सा पैकेजिंग बदल दिया, सीताफल में और कुछ व्यवस्थाएं जोड़ दी, किसी ने आइसक्रीम बना दिया, देखिए किसानों को कितना लाभ मिलता है।
जी जी जी
और इसलिए और उनकी आय भी बढ़ी।
जी। और
चंद्रमणि तो 8वीं कक्षा की पाठ है, कोई ज्यादा पढ़ी लिखी नहीं है, उसके बाद भी आपने देखी कितने विश्वास के साथ बात कर रही है।
जी जी
आइए किसी और से भी बात करते हैं, चंद्रमणि की तरह और भी किसी का अनुभव होगा।
सर।
भैया जी प्रणाम, मैं आसाराम नेताम।
नमस्ते जी, जय जोहार।
जी प्रणाम भैया, मैं ग्राम बेवर्ती का किसान हूँ, आसाराम नेताम, कांकेर, विकासखंड कांकेर।
हाँ बताइए नेताम जी।
सर मैं पहले मेरे पिताजी के साथ 4 एकड़ जमीन में खेती करते थे, मात्र धान का फसल। इसे सर हम लोग कृषि केवीके के संपर्क में आके और कृषि विभाग और मत्स्य विभाग में आकर समेत खेती शुरू किए, जिससे हमारा आय हुआ सर। जैसे 4 एकड़ में हम 60 से 70 हजार रुपये कमाते थे और समेत खेती से जैसे मछली पालन और गाय पालन और हॉर्टिकल्चर से पौधा जो तालाब के मेड़ में जो रोजगार गारंटी के तहत सर हमको 7-3 लाख रुपया सब्सिडी मिला था और उससे हमारा आय 5 से 6 लाख रुपया हुआ है
ओहो। <laughs>
जी, जिससे हमारा परिवार खुशहाल है सर। और हमारे समन्वित खेती को देखकर आसपास के गांव वाले लोग भी समन्वित खेती करना चाह रहे हैं।
यानी आपने खेती के उपरांत दूध का काम किया, मछली का काम किया, गवर्नमेंट से 3 लाख रुपया मिला, आपका स्किल डेवलपमेंट हुआ, इन सबका मिला करके आपकी आय इतनी गुना बढ़ गई।
जी।
तो और भी किसान आपको पूछने आते हैं क्या, सीखने आते हैं क्या अगल बगल के?
जी, सीखने आते हैं, 7 से 8 गांव वाले सब सीखने आ रहे हैं, लगभग 70 से 80 किसान आ चुके हैं सर।
उनको फायदा हुआ?
जी, फायदा हो रहा है सर।
देखिए, यही सबसे बड़ा काम नेताम जी आपने किया है और मैं मानता हूं कि आपका प्रयास यही, हमारे यहां कहते हैं ना, बहुत हाथों से जब काम होता है तो बड़ा परिणाम आता है।
जी।
चलिए और भी किसी से सुनेंगे, आपके इलाके में कौन है?
सर प्रणाम। सर मेरा नाम चित्रसेन, सर मेरा नाम चित्रसेन सोनकर, ग्राम लारगांव, जिला कांकेर का किसान हूँ सर।
नमस्ते जी।
सर पहले मेरे पास 7 एकड़ ज़मीन है सर, जिसमें धान का एक फसल का खेती करते थे सर। 1 एकड़ सिंचित था सर उस समय। तो कृषि विज्ञान केंद्र के मार्गदर्शन में सर अपने गांव में 30 किसानों को सर 8 सिंचाई पंप मिला, जिससे लगभग लगभग 45 एकड़ सिंचित एरिया हो गया सर।
ओहो।
जी सर। उसमें सर मक्का और सब्जी का खूब उत्पादन लेने लगे सर। उस समय अपन मोटरसाइकिल से ले जाते सर, बाजार जाते थे। और अपने गांव में अभी 3 लोडिंग ऑटो हो गए सर, जिससे बाजार जा रहे हैं सर। प्रधानमंत्री सिंचाई योजना के अंतर्गत 4 एकड़ में ड्रिप लगाए सर अपन, जिससे उत्पादन अपना सर 3 गुना हो गया।
ड्रिप कितना समय हो गया? ड्रिप लगाए कितना समय हो गया?
ये 2015 में लगाया हूँ सर।
और सरकार की तरफ से कितना पैसा मिला?
70% मिला सर सब्सिडी।
अच्छा, लेकिन आप अब इसको बराबर ड्रिप चल रहा है कि उसमें भी अब गड़बड़ हो रहा है?
नहीं सर, बराबर चल रहा है सर। इस साल खूब फसल लगाया था सर, तरबूज लगाया था सर 1.5 एकड़ में 1.5 लाख का हुआ सर।
तरबूज?
जी सर।
हाँ, तो कहाँ बेचते हैं सब?
जी सर, वो धमतरी मंडी ले गए सर, आधा वो 24 टन कुछ निकला सर, तो आधा मंडी ले गए
अच्छा, धमतरी में जाता है माल सारा।
जी। और कांकेर इधर आसपास के बाजार में
तो पहले कितना कमाते थे, अब कितना कमाते हो आप?
सर असिंचित भूमि में सर अपने पास 1,20,000 कुछ हो जाता था सर पहले, अभी 6-7 लाख रुपए हो जा रहे हैं सर आमदनी साल भर का।
हाँ, मतलब मैं तो 2 गुने की बात करता हूं, आपने 2-3 साल के अंदर 6-7 गुना कर दिया।
जी
वाह, देखिए ये ताकत पड़ी हुई है। और इसलिए मैं समझता हूं कि छोटा सा प्रयास मेरे देश भर के किसान भाई सुन रहे हैं। देखिए सोनकर जी जैसे बिल्कुल छोटा जमीन का टुकड़ा है, कितना बड़ा काम करके दिया है। आइए मैं किसी और से भी बात करना चाहूंगा क्योंकि बड़े उत्साही अनुभव है छत्तीसगढ़ के कांकेर के।
नमस्कार देश के प्रधानमंत्री जी साहेब बंदगी, जय जोहार। मेरा नाम चौहाराम साहू।
जय जोहार, जय जोहार साहब की बंदगी
जय जय जोहार, जय जोहार।
जी।
मेरा नाम चौहाराम साहू, मैं ग्राम चोरभट्टी, विकासखंड कुरुद, धमतरी जिला का किसान हूँ सर। मैं ई नाम के नाम से मैं धान विक्रय करने के लिए मंडी में पहले ले जाता था सर, तो व्यापारियों के द्वारा मतलब बोली लगाता था, उसमें बहुत कम रेट मिलता था सर। आपकी योजना से मेरे को जो बोली लगता है व्यापारी द्वारा कंप्यूटर से, उसमें मेरे को पहले जो बोली धान बेचता था उसमें 60-70 हजार का आमदनी होता था सर। और अभी जो धान बेच रहा हूँ कंप्यूटर ई नाम के माध्यम से, उसमें मेरे को 1,25,000।
तो ये आप मोबाइल फोन या कंप्यूटर का उपयोग करते हैं और उससे आप इतना बड़ा प्राप्त कर सकते हैं, यानी बिचौलिए गए, आपको एक बाजार बड़ा मिल गया और उसका परिणाम यह हुआ है कि आपने इतना बड़ा परिवर्तन लिया। मैं साहू जी को सचमुच में बहुत बधाई देता हूं, उन्होंने टेक्नोलॉजी का उपयोग किया। एक तो मैं श्री चित्रसेन सोनकर जी को ड्रिप इरिगेशन को अपनाने के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं। किसानों को खेत की सिंचाई में परेशानी ना हो, हर खेत को पानी मिले, पर ड्रॉप मोर क्रॉप, यानी कम पानी, बूंद बूंद पानी से हम फसल पैदा करें। और मैं हमेशा से किसानों को टपक सिंचाई या ड्रिप इरिगेशन को अपनाने के लिए प्रोत्साहित करता रहा हूं। उससे मेहनत भी कम हो जाती है, खर्चा भी कम हो जाता है, उत्पादन भी ज्यादा हो जाता है। आज कृषि सिंचाई योजना को मिशन मोड में लागू किया जा रहा है और आज करीब 30 लाख हेक्टेयर जमीन सिंचाई के अंतर्गत नई जोड़ी गई है। किसानों को अपनी उपज बेचने के लिए बहुत दूर नहीं जाना पड़े, किसान के पास ऐसी व्यवस्था हो जो उसे देश के किसी भी मार्केट से कनेक्ट कर दें। इसके लिए राष्ट्रीय कृषि बाजार ई नाम की शुरुआत की गई है। गांव की स्थानीय मंडियों को होलसेल मार्केट से जोड़ने का काम हुआ है। पिछले 4 वर्षों में इनाम के तहत करीब करीब 175 करोड़ की राशि से राज्यों की 550 से रेगुलेटेड थोक मंडियों को इस ई प्लेटफॉर्म से जोड़ दिया गया है। इस पोर्टल पर आज 100 लाख से अधिक किसान और करीब 1,10,000 व्यापारी अपना पंजीकरण करवा चुके हैं, रजिस्ट्रेशन करवा चुके हैं। इसे और आगे ले जाने के लिए ग्रामीण रिटेल एग्रीकल्चर मार्केट यानी ग्राम के तहत सरकार देश के 22,000 ग्रामीण हाटों को जरूरी इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ अपग्रेड करने पर काम कर रही है। सरकार की कोशिश है कि अपने खेत के 5-6 किलोमीटर के दायरे में किसान के पास ऐसी व्यवस्था हो जो उसे देश के किसी भी मार्केट से जोड़ सके। आइए हम मध्य प्रदेश चलते हैं। झाबुआ मेरा बड़ा पुराना क्षेत्र, परिचित क्षेत्र रहा है। जब भी हम दाहोद जाते थे तो झाबुआ के लोगों को जरूर मिलते थे। तो मैं झाबुआ के भाइयों बहनों से बात करना चाहूंगा। नमस्ते जी। नमस्ते। हाँ बताइए।
मेरा नाम संपा निनामा, मेरा गांव का नाम धमोई और मैं
बैठिए बैठिए चंपा जी बैठिए। हाँ हाँ बैठ के बताइए, ये हाथ में क्या लगे आई हो?
ये कड़कनाथ में मेरे घर से लेके आई साहब।
हाँ <laughs>
हाँ, कड़कनाथ बसे मैंने घर पे पाल रखा।
हाँ
और हमारे गांव में एक योजना आई, पहले मैं दाड़की जाती थी अहमदाबाद, दाहोद, मैंने खूब दाड़की करी साहब।
हाँ।
तो बसा बसी इसने पाले, फिर हमारा साहब आया तो हमने एक योजना बताई कि कड़कनाथ बसे 40 बसे मेरे को दिए और साथ में खाने पीने के दिए, दवाई दी,
तो अभी कितने कड़कनाथ है आपके पास?
पोषण करके बड़े करे। अभी मेरे पास 20 एक है साहब, सब बिक गए और अंडे भी अभी।
अच्छा, તમને તો બધા તમને બાજવા તમને જાંબા વાળાને તો ગુજરાતી બોલતા આવડતું હોય છે ને?
<laughs> आवड़े ना साहब, गुजराती बोलते भी आवड़े।
हाँ
<laughs> सही है साहब।
हाँ।
और ये कड़कनाथ हमने जब पाले, जब से हमारा पोषण, हमारी लड़कियां 5 लड़कियां हैं तो बहुत अच्छी पढ़ाई कर रही और आवक भी हमारी बढ़ गई।
अरे वाह, कितनी आवक हो गई?
और खाने पीने के
हाँ चंपा जी, कितनी आवक हो गई आपके?
हमारी 1 लाख की आवक हो गई साहब।
अरे वाह, वो तो लग रहा है आपने
एक साल में। 1000-1200 में हमारा कड़कनाथ बिक रहे।
इतने गहने पहने हैं तो लगता है कि आपकी आवक बढ़ गई है।
तो पहले हम दाड़की जाते थे, हमारी जिंदगी बदल गई साहब।
हाँ
अभी हमारे कड़कनाथ हमारे हाथ में आ गए तो हम यही धंधे कर रहे।
हाँ, अच्छा।
और जमीन नहीं है हमारे पास,
गांव में और कितने लोग हैं जो कड़कनाथ के व्यापार में लगे हैं?
कम है। और हमारे गांव वाली महिला, गरीब महिला है नहीं, वो भी, इसको भी मैंने समझाया।
अच्छा,
समूह का ग्रुप है, वो भी महिला घर घर कड़कनाथ पाल रहे हम।
कितने कितने हैं आपके ग्रुप में बहनें?
मेरे ग्रुप में 49 गांव है, पारा संकुल, पारा झाबुआ जिला पारा, उन समूह का ग्रुप है।
अच्छा, हाँ हाँ। चलिए और भी किसी से बात करेंगे जरा आज।
नमस्ते सर, मैं नेहा राठौड़। सर मेरे पास 1 हेक्टेयर ज़मीन है, उसमें हम लोग पहले टमाटर लगाते थे तो उत्पादन बहुत कम होता था, लेकिन फिर इस योजना के बारे में पता लगा, ड्रिप सर हमने ड्रिप लगाई तो उसके बाद हमारी सर टमाटर की पैदावार बढ़ गई और क्वालिटी भी बढ़ गई। सर पहले 5 क्विंटल होता था, लेकिन अब 500 क्विंटल होता था, अब 800 क्विंटल होता है।
5 से 500,
नहीं सर, 500 क्विंटल होता था, अब 800 क्विंटल होता है।
800 क्विंटल हो रहा है। हाँ हाँ, हम्म हम्म
हाँ सर, तो इसमें सर हमको बहुत बेनिफिट मिलता है, मतलब ड्रिप से सर पानी भी बचता है और सर खरपतवार भी नहीं होता है, उर्वरक भी कम लगता था, पहले छः बोरी लगता था तो अब 3 बोरी लगता है।
हम्म। तो नेहा जी, आपको ये कृषि में कैसे इतना रुचि हो गई, कैसे आप इस काम में लग गई?
सर सुना था इसके बारे में, तो सर हमने गए और इस योजना का पता किया, तो सर फिर सर से बात हुई तो हो गया सर।
तो आपकी पढ़ाई क्या हुई नेहा जी?
सर मैंने ग्रेजुएशन किया है।
अच्छा, आप खेती में लग गई।
हाँ सर।
देखिए हमारे किसान कैसा बदलाव ला रहे हैं। वे आधुनिक कृषि कर रहे हैं, वो मुर्गी पालन कर रहे हैं, वो कड़कनाथ से रुपये कमा रहे हैं, लोगों को कड़कनाथ से जोड़ रहे हैं। नेहा जैसी बेटियां ग्रेजुएट होने के बाद भी कृषि में जाने का मन करता है, ये अपने आप में बहुत बड़ी प्रेरक बात है। आइए और भी कुछ से सुनना चाहूंगा मैं।
सर नमस्ते।
नमस्ते जी।
सर मेरा नाम राजू अटीला है। मैं झाबुआ जिले के ग्राम गौसर का रहने वाला हूँ।
तो राजू तुम्हारी शादी गुजरात में हुई है कि मध्य प्रदेश में हुई है?
मैं एक आदिवासी किसान हूँ सर। मध्य प्रदेश में हुई है सर।
अच्छा, क्योंकि ये हटीला लोग जो होते हैं वो ज्यादातर गुजरात में शादी करते हैं।
सर मेरी तो मध्य प्रदेश में हुई है सर।
अच्छा, बताइए
सर मैं एक आदिवासी किसान हूँ।
जी।
सर मेरे परिवार में 2.5 हेक्टेयर जमीन है और मैं सर 2.5 हेक्टेयर जमीन है सर। मैं और ग्रेजुएट मैंने किया है सर।
अच्छा,
और फिर भी मुझे नौकरी नहीं मिली सर, मैं बेरोजगार था सर। तभी मुझे सर कस्टम हायरिंग योजना का पता चला और मैं सर 14 लाख का प्रोजेक्ट लिया और 50% मुझे सब्सिडी मिली सर।
ओ
उसी से सर मैंने यंत्र खरीदे और उसी से मैंने यंत्र खरीदे, tractor, cultivator, rotavator, trolley, seed drill, thresher आदि यंत्र खरीद कर मैंने मेरे ही गांव में मैंने
जितने जितने नाम हतीला जी आपको आते मुझे नहीं आते। <laughs>
<laughs> जी सर मेरे ही गांव में मैंने केंद्र की स्थापना की। और हर कोई किसान तो खरीद नहीं सकता है सर, मैं यंत्र बहुत महंगे है सर।
हाँ,
तो पहले किसान बैलों से खेती करते थे, अब मैं उन्हीं यंत्रों को आसपास में मेरे 4-5 गांव में नए यंत्रों से खेती करने सिखा रहा हूँ और मैंने किराए से चलाया है सर।
तो सब किसानों को फायदा होता होगा, ये सब टेक्नोलॉजी ले आए, उसका आपका मशीनीकरण किया और टेक्नोलॉजी एग्रीकल्चर में जितनी ज्यादा आती है फायदा होता है, लोगों को अनुभव हो रहा है, अभी फायदा हो रहा है सबको।
तो प्रतिवर्ष सर, जी सर हो रहा है सर, प्रतिवर्ष सर 25 से 30% फायदा हो रहा है सर।
अच्छा, आपको कितना, खुद को कितनी कमाई हुई?
और किसानों की मुझे सर इन्हीं लगभग 2 सालों में सर मुझे लगभग 8 लाख का मुनाफा मिला है सर।
अच्छा, पहले आप नौकरी खोज रहे थे, नौकरी मिली नहीं, तो आप अपने पैरों पे खड़े हो गए।
हाँ, नौकरी मिली नहीं सर।
अब मुझे बताइए, आपको नौकरी मिलती तो अच्छा होता कि ये काम किया वो अच्छा हुआ?
जी सर। सर ये काम किया तो अच्छा मिला सर कि सर
अच्छा, बच्चों को पढ़ाते हो?
जब नौकरी मेरे लिए थी और ये आसपास मेरे भाइयों के लिए भी सुविधा हो गई सर।
देखिए, आप स्वयं ग्रेजुएट हैं, बच्चों को पढ़ाते हो?
अभी तो सर छोटे हैं बच्चे, 3.5 साल की लड़की है मेरे सर।
अच्छा, हाँ,
जी सर।
चलिए और भी किसी से सुनेंगे।
सर मेरा नाम रमेश भाई परमार है।
हाँ, नमस्ते।
सर नमस्ते, मेरा नाम मुकेश खपेड़, झाबुआ का भगौर गांव का रहने वाला हूं सर। मैं एक गरीब किसान हूं सर, आदिवासी क्षेत्र से। और मैंने सर पहले मैं खेती मजदूरी करता था, अहमदाबाद भी काम गया था सर। इसके बाद मैंने सर 2014 में मुझे कस्टम हायरिंग केंद्र मैंने भी लिया है सर। और मैंने सर आपकी सरकार ने मुझे 6,25,000 का अनुदान दिया है सर। मैंने इसी पैसे से tractor, trolley, cultivator, seed drill, plough, rotavator सभी साधन लिए सर। मैंने सर साधन लाने के बाद मैं 120 से 150 किसानों के बीच में काम करता हूँ 8 गांव में सर। सर मैंने पहले ही जो ये यंत्र थे कभी नहीं देखे थे सर कि ये क्या है सर, रोटावेटर वगैरह ये क्या है, प्लाव क्या है। तो मैंने सर मोहल्ला बैठक के माध्यम से लोगों को बताया सर। और मैंने मेरे खर्चे से रोटावेटर ये मशीन क्या है, बोले ये लाए तो ये क्या है, तो मैंने सर किसानों को बताया सर, 8-10 किसानों को बताया। और मेरे पैसे से मैंने डीजल लगा के मैंने बाहर से मैंने मंगाया रोटावेटर, मुझे भी चलाना नहीं आता था, तो फिर सर उन्होंने चला के दिखाया, 1.5-2 घंटा चलाया, तो सर लोगों ने देखा उस खेतों में कि इसमें खरपतवार भी खत्म हो गए, जो छोटे छोटे बेर होते हैं कांटेले झाड़ी वगैरह ये भी खत्म हो गए, बखर पाटा लगाना नहीं पड़ेगा, इसमें समतल बिल्कुल हो गया, बहुत अच्छे से लगा। लोगों ने ये सर देखा तो मैंने 800 रुपये प्रति घंटा के हिसाब से फिर चलाया, तो सर जैसे ही वहां से प्रचलन हुआ तो सर मुझे बहुत फायदा हुआ, 250 घंटा एक साथ में चला सर उसी सीजन में रोटावेटर।
कितना कमाते हो अब?
फिर सर मेरा पहले तो 40,000 वार्षिक आई थी सर, अभी मैंने 3.5 साल में मैंने 10.5 लाख रुपए कमाया सर।
अरे वाह, हाँ,
उसी पैसे से मैंने सर मेरा पर्सनल लेन देन था वो मैंने करा सर, मेरी जमीन भी गिरवे रखी थी वो मैंने छुड़वाया सर। और सर इन्हीं पैसे से मैंने बैंक किस्त भी भर रहा हूँ सर। और सर मैंने पैसे बचा के मैंने अपने क्षेत्र में नए यंत्र भी खरीदे सर, रेज बैंड प्लांटर और उबड़ खाबड़ जमीन थी उसको जमीन लेवलर करने के सुपड़ी वगैरह ये भी खरीदा सर मैंने।
अरे वाह,
तो पहले पुरानी पद्धति से खेती होती थी सर, तो अब सर नई तकनीक से होने लगी, सड़ जाती थी गल जाती थी, पर रेज बैंड प्लांटर हो क्या ऊपरी ऐसे करके ऊपरी भाग में खेती होती थी, पानी आराम से निकासी हो जाती थी।
हाँ।
तो सर पर बीघा के हिसाब से देखे तो सर 3.5 कुंटल पकता था सर, तो 5.5 कुंटल पका सर, ये मैंने खुद देखा सर।
चलिए, मैं झाबुआ के सभी भाइयों बहनों को बधाई देता हूं। मुझे ये देख करके खुशी हो रही है कि हमारी चंपा जी हो कड़कनाथ की फार्मिंग कर अपनी आय बढ़ाने में सक्षम हुई है। इससे आपके आसपास के गांवों के लोगों में भी मुर्गी पालन के लिए प्रेरित हुए होंगे। आज सरकार पशुधन, डेयरी, पोल्ट्री और मछली पालन को किसान की आमदनी बढ़ाने के स्रोत के रूप में देख रही है, इन्हें बढ़ावा दे रही है। और इसी का परिणाम है कि पिछले 4 वर्षों में मुर्गी पालन के तहत अंडे के उत्पादन में भी 25% से अधिक की बढ़ोतरी हुई है। ये अच्छी बात है कि आज हमारा किसान अपनी मेहनत में आधुनिक मशीनों और उपकरणों को भी जोड़ रहा है और इसका लाभ अपने आसपास के गांवों में भी पहुंच रहा है। देखिए, मैं गुजरात में दाहोद जिले में बहुत आता था, जब मैं राजनीति में नहीं था तब भी बहुत वहां काम करता था, तो झाबुआ जिले में मेरा आना जाना बहुत सहज हुआ करता था।
बस में आते थे और कभी कभी तो 2-2, 3 घंटे बस नहीं आती थी तो घंटों तक वहां बैठे रहते थे। और मैंने वहां के किसानों की दुर्दशा देखी हुई है। झाबुआ के किसानों की हालत मैं उस समय देखता था। सारे आदिवासी जीवन ज्यादातर रोड का काम करने के लिए गुजरात चले जाते थे, मजदूरी करके काम करते थे। आज मैं जब सुन रहा था, मेरे मन को इतनी प्रसन्नता हुई, क्योंकि जिस इलाके से मैं परिचित हूं, जहां के लोगों से मैं परिचित हूं, और उनके मुंह से जब ये सफलता की गाथाएं सुनता हूं, इतना आनंद हो रहा है, इतना आनंद हो रहा है। मैं सचमुच आप सबको बहुत बधाई देता हूं। आइए हम महाराष्ट्र चलते हैं।
नमस्कार सर,
नमस्ते जी।
मैं दिलीप नाफड़े, जय सरदार शेतकरी उत्पादक कंपनी मलकापुर से आपका अभिवादन करता हूं। सर, पहले कुछ साल पहले हमें किसानों के लिए बहुत सारी समस्या थी और उचित दाम में खाद, उचित खाद नहीं मिलता था। दलालों से हम तंग आ चुके थे, बैंक का कर्जा भी नियमित नहीं मिलता था। ऐसी समस्या हमारी थी। उसी समस्या से लेके हमें मालूमात हुआ SFSC से किसान संगठन के बारे में, तो हमने SFSC से मालूमात लेके एक किसानों का 1000 से ज़्यादा किसानों का एक संगठन किया और 1000 किसानों का एक किसान जय सरदार किसान उत्पादक कंपनी का रजिस्ट्रेशन किया। उसके बाद में सर हमने वो किसानों से 1000 रुपये शेयर्स हमने जमा किए। 1000 रुपये शेयर्स उनके जमा करने के बाद हमारे 10 लाख रुपए जमा हुए। हमारे 10 लाख रुपए जमा होने के बाद SFSC नई दिल्ली ने हमें 10 लाख रुपए इक्विटी गारंटी दिए। ऐसे हमारे पास 20 लाख रुपए हमारे किसान संगठन के पास हमारे खुद के जमा हुए। और वो होने के बाद हमने FWWB Ahmedabad, friends of women world bank in Ahmedabad से 35 लाख रुपए का लोन लिया और वो लोन लेके हमने हमारा कारोबार आगे बढ़ाया। वो कारोबार आगे बढ़ाते वक्त हमने शुरू में सॉइल टेस्टिंग से ज़्यादा काम करने का ख्याल लिया, सॉइल टेस्टिंग किया। उससे हमारे ख्याल में आया हमारे बहुत सारे किसान जो हमारे खेती में जो खाद की गरज नहीं है वो डालते थे, उसमें उसका उनका खर्चा बढ़ता था। और सॉइल टेस्टिंग करने के बाद हमारे ख्याल में आया कि जिस खेती में पोटैश की जरूरत नहीं है, ऑलरेडी वहाँ पोटैश डाल रहे हैं, 800 रुपये का एक बैग एक एकड़ में जा रहा, उसमें 800 रुपये की हमारी सॉइल टेस्टिंग से बचत हो गई है और उन्हें मालूमात भी हो गई है कि ये खेती में हमें क्या लगाना है, कौन सा खाद देना है। ये बहुत बड़ा काम हमें वो सॉइल टेस्टिंग के इससे वहाँ हो गया है।
दिलीप भाव, दिलीप भाव, तुमची सगळी मंडळी टोळीना माझे नमस्कार।
सर जी, इसके बाद नमस्कार नमस्कार साहेब।
कमाल केला आहे तुम्ही सगळ्यांनी।
सर।
आइए किसी और से भी बात करें जरा।
आदरणीय प्रधानमंत्री जी नमस्कार। मी अनिता योगेश माळगे, बोरामणी सोलापूरहून बोलते। महाराष्ट्र स्पर्धाक्षम कृषि विकास प्रकल्प और आत्मा की तरफ से हमने पूरा यशस्विनी एग्रो प्रोड्यूसर कंपनी डाले हैं और ये FPO Maharashtra में से first woman farmer producer company है और हमारे कंपनी में 585 महिला है सर। और हमारे यहाँ हमारा शेयर भाग भांडवल 4,72,000 था और MSCP के तरफ से हमको 13.5 लाख का अनुदान मिला। इस वजह से हमारे यहाँ मेजर क्रॉप तूर है सर और वो तूर पर अभ्यास करके हमने क्लीनिंग ग्रेडिंग मशीन और दाल मिल का प्रोजेक्ट बनाया और इस प्रोजेक्ट के वजह से हमारे महिलाओं को काम मिला और शेतकरियों को जो उत्पन्न है वो डबल हो गया सर। और तूर जो दाल है सर, हम दाल बनकर फार्मर टू कंज्यूमर डायरेक्ट बेचते हैं सर और कंपनी के ब्रांड से बेचते हैं।
काय काय नाव काय तुमचे?
अनिता योगेश माळगे।
वाह।
दाल बेचते हैं और हमने KVK Solapur की तरफ से सर हमको टेक्निकल सपोर्ट मिला और BDN 711 जो वैरायटी है सर तूर का, इस तूर की वजह से किसान लोगों का जो शुरू में 4 क्विंटल पर एकड़ 4 क्विंटल जो मिलता था, अभी BDN 711 और KVK के टेक्निकल सपोर्ट की वजह से 8 से 10 क्विंटल बढ़ाया सर उत्पन्न। इसलिए फार्मर को भी उत्पादन बढ़ा।
देखिए, किसी जमाने में हमारा सोलापुर हमारे बुनकरों की जो हस्तकला कारीगरी है उसके कारण प्रसिद्ध हुआ करता था, और आज आप लोगों ने एक कोऑपरेटिव मूवमेंट को किसान के साथ जोड़ करके जो नए नए आयाम को छुआ है, देश भर के किसान सोलापुर के मेरे किसान भाइयों बहनों को सुन रहे हैं। यह बहुत खुशी की बात है कि अब किसान उत्पादक समूह FPO farmer producer organisation बनाकर संगठित रूप में कार्य कर रहे हैं, जिससे कृषि से जुड़े सामान इनको कम कीमत पर मिलते हैं एवं संगठित रूप से कार्य करने पर इनको उपज के मार्केटिंग में भी मदद मिलती है। गत 4 वर्षों में 500 से अधिक किसान उत्पादक संगठनों का गठन हुआ है। वर्ष 2018 में बजट में केंद्र सरकार ने किसान उत्पादक कंपनी को कोऑपरेटिव की तरह इनकम टैक्स में, आयकर में छूट प्रदान की है, ताकि किसान भाई संगठित होकर के अपनी कमाई में बढ़ोतरी कर सके। तो मैं सोलापुर के ये कोऑपरेटिव मूवमेंट को, फेडरेशन के लिए सचमुच में बधाई देता हूं और देश के किसान भी सोलापुर के किसान से कुछ न कुछ जरूर सीखेंगे। आइए हम कर्नाटक चलते हैं।
कर्नाटक कृषि विकास केंद्र में आइए।
ಮಾತಾಡಿ।
ಸರ್ ನಮಸ್ಕಾರ, ನನ್ನ ಹೆಸರು ಜಯರಾಮ್ ಅಂತ ಅಂದ್ಬಿಟ್ಟು.
नमस्कार।
ನಮಸ್ಕಾರ, ಜಯರಾಮ್ ಅಂತ ಅಂದ್ಬಿಟ್ಟು ಮಾಗಡಿ ತಾಲೂಕು ಕುದುರಬಳ್ಳಿ ಬೆಟ್ಟಳ್ಳಿ ಗ್ರಾಮದವನು. ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಒಂದು 5 ಎಕರೆ ಜಮೀನಿದೆ. ಅದರಲ್ಲಿ ತೆಂಗು, ಮಾವು, ಅಡಿಕೆ, ತರಕಾರಿ ಇತ್ಯಾದಿ ಬೆಳೆಗಳನ್ನು ಬೆಳೀತಾ ಇದ್ದೀವಿ. ನಮಗೆ ಇದುವರೆಗೂ ಮಣ್ಣು ಆರೋಗ್ಯದ ಬಗ್ಗೆ ಏನೂ ಗೊತ್ತಿರಲಿಲ್ಲ. ಈ 2016ನೇ ಇಸ್ವಿಯಲ್ಲಿ ಕೃಷಿ ಇಲಾಖೆ ವತಿಯಿಂದ ನಮ್ಮ ಮಣ್ಣಿನ ಆರೋಗ್ಯ ಬಗ್ಗೆ ತಿಳುವಳಿಕೆ ಮೂಡಿಸಿದ್ರು. ಅದರಲ್ಲಿ ಬೆಳೆಗಳು ಬೇಕಾದ ಏನು
ये आपके टेबल पे इतने बढ़िया बढ़िया फल दिख रहे हैं, ये आपके परिश्रम के ये दर्शन करा रहे हैं, कितनी बड़ी बड़ी साइज के फल आपने बनाए हैं।
प्रणाम सर। हाँ सर,
आप जरा ट्रांसलेशन कीजिए, क्या बता रहे थे जयराम जी?
प्रणाम सर, प्रणाम से सर, नमस्कार सर। मैं इनका हिंदी में अनुवाद करूंगा। जयराम जी बेटहली गांव से हैं, रामनगर जिला में है सर। इनका 6 एकड़ सिंचित भूमि है। बागवानी खेती करते थे सर, सब्जियां और फलों की। उर्वरक ज़्यादा यूज करते थे सर, इसी के वजह से लागत ज़्यादा था, आय कम था। इन्होंने 2016 में सॉइल हेल्थ कार्ड स्कीम का जानकारी मिला सर। जब मिट्टी का परीक्षा करवाया तब पता लगा कि इनका जमीन के मिट्टी में पोषक तत्व का कमी है, ये पता लगा सर। आगे जयराम जी बताएंगे सर क्या किया उन्होंने।
हाँ।
ಮಣ್ಣು ಪರೀಕ್ಷೆ ಕಾರ್ಡ್ ಬಂದ ನಂತರ ನಮ್ಮ ಭೂಮಿಯಲ್ಲಿ ಪೊಟ್ಯಾಶು, ಜಿಂಕು, ಬೋರಾನ್ ಕೊರತೆ ಇದೆ ಅಂತ ಗೊತ್ತಾಯಿತು. ಅದನ್ನ ಆ ಒಂದು ಇದನ್ನ KVK ಅವರ ಒಂದು ಇದ್ರ ಪ್ರಕಾರ ನಾವು ಅದನ್ನ ಬಳಸಕ್ ಪ್ರಯತ್ನ ಮಾಡಿದ್ವಿ. ಇತ್ತೀಚೆಗೆ ನಮ್ಮ ಭೂಮಿಯಲ್ಲಿ ಉತ್ಕೃಷ್ಟವಾದ ಬೆಳೆ ಬರ್ತಾ ಇದೆ, ಆದಾಯ ಇಳುವರಿ ಜಾಸ್ತಿ ಬರ್ತಾ ಇದೆ, ಆದಾಯನೂ ಜಾಸ್ತಿ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ ಅಂತ ಹೇಳಕ್ಕೆ.
सही मात्रा में उर्वरक इस्तेमाल करने के बाद इनका उपज बढ़ गया सर, खर्चा में कमी आया है, इसलिए इनका मुनाफा ज़्यादा हो गया है सर।
हाँ बताइए।
इनका कहना है कि उन पहले 4 लाख खर्चा करते थे, आय मिलता था 5 लाख, अभी उसी 4 लाख में 7 लाख मिल रहा है सर।
वाह, आइए और कौन बताएंगे?
सर ये खुद ये
हाँ
कमला जी।
ನಮಸ್ತೆ ಸರ್,
नमस्ते।
ನನ್ನ ಹೆಸರು ಕಮಲಮ್ಮ ಅಂತ, ಮಾಯಗನಹಳ್ಳಿ ಗ್ರಾಮ, ರಾಮನಗರ ತಾಲೂಕು, ರಾಮನಗರ ಜಿಲ್ಲೆ. ನಾನು ಪ್ರಗತಿಪರ ರೈತ ಮಹಿಳೆ.
ನಮಸ್ತೆ ಕಮಲಮ್ಮ ಅಮ್ಮ, ನೀವು ಹೇಗಿದ್ದೀರಿ?
ನಮಸ್ತೆ. ನಮಸ್ತೆ ಸರ್, ಚೆನ್ನಾಗಿದ್ದೀವಿ ಸರ್.
ನಿಮ್ಮ ಊರಿನಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರೂ ಕ್ಷೇಮವಾಗಿದ್ದೀರಿಯಾ?
ಎಲ್ಲರೂ ಸೇಮ್ ಹೋಗಿದ್ದಾರೆ ಸರ್.
हाँ बताइए।
ಸರ್, ನಮ್ಮ ಜಮೀನಲ್ಲಿ 10 ಎಕರೆ ಜಮೀನಿದೆ ನಮ್ಮದು. ಸಮಗ್ರ ಕೃಷಿ ಬೇಸಾಯ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ನಾನು. ನನಗೆ ಫಸ್ಟು ಮಣ್ಣನ್ನು ಇದು ಗೊತ್ತಿರಲಿಲ್ಲ. ಆಮೇಲೆ KVK agriculture ಡಿಪಾರ್ಟ್ಮೆಂಟಿಂದ ಮಾಹಿತಿ ತಿಳ್ಕೊಂಡು ಹೆಲ್ತ್ ಕಾರ್ಡು ನಮಗೆ ಕಾರ್ಡ್ ಕೊಟ್ಟರು. ಅದ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಆಮೇಲೆ ತಿಳಿದ್ಮೇಲೆ ನಾವು ಏನೇನು ಹಾಕ್ಬೇಕು ಅನ್ನೋದ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಮಾಹಿತಿ ಗೊತ್ತಾದ್ಮೇಲೆ ಫಸ್ಟು ನಾನು ಯೂರಿಯಾ DAP ಜಾಸ್ತಿ ಯಥೇಚ್ಛವಾಗಿ ಹಾಕ್ತಾಯಿದ್ದೆ. ಇವಾಗ ತಿಳ್ಕೊಂಡ್ಮೇಲೆ ಜಿಂಕು, ಬೋರನ್ನು, ಜಿಪ್ಸಮು, ಆಮೇಲೆ ಎರೆಹುಳ ಘಟಕಗಳು ನಾನೇ ನೇರವಾಗಿ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಮಾರುಕಟ್ಟೆ ಮುಖಾಂತರ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ನಾನೇನೆ ನಮ್ಮ ತೋಟಗಳಿಗೆ ಗೊಬ್ಬರ ಜಾಸ್ತಿ ಹಾಕೊಂಡು ಹೋಗ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ.
सर, कमलम्मा जी ये कह रहे हैं कि इनके पास 10 एकड़ का सिंचित भूमि है सर, बहुत सारे फसलें करते थे लेकिन आय कम था सर। यही कारण था कि मिट्टी का परीक्षण नहीं करवाता, रासायनिक उर्वरक ज्यादा यूज करते थे सर, DAP वगैरह बहुत ज्यादा यूज करते थे। जब उनको सॉइल हेल्थ कार्ड का योजना के बारे में पता चला, सॉइल टेस्टिंग करवाया इन्होंने KVK और डिपार्टमेंट में, तब इनको पता चला सर इनका जमीन में सूक्ष्म पोषक तत्व का कमी है सर। बोरान, जस्ता और मैंगनीज जैसे उर्वरक यूज किया और उनका पास अभी वर्मी कंपोस्टिंग है सर, सारे जैविक खाद का भी वो कर रही है सर। इसी के वजह से इनका उपज ज्यादा हो गया, आय में बहुत वृद्धि आ गया सर। इनका पास अभी कह रहे हैं कि 10 लाख तक आय आ रहा है साल में।
वाह! और भी कोई बात करना चाहते हैं?
ज्ञानमूर्ति।
ನಮಸ್ತೆ ಸರ್, ಜ್ಞಾನಮೂರ್ತಿ, ನಾಗಶೆಟ್ಟಹಳ್ಳಿ, ಮಾಗಡಿ ತಾಲೂಕು, ರಾಮನಗರ ಜಿಲ್ಲೆ. ನನಗೆ 3.5 ಎಕರೆ.
नमस्कार ज्ञानमूर्ति जी, ನೀವು ಹೇಗಿದ್ದೀರಿ?
ಚೆನ್ನಾಗಿದ್ದೀವಿ ಸ್ವಾಮಿ,
ನಿಮ್ಮ ಕೃಷಿ ಕೆಲಸಗಳು ಹೇಗಿವೆ?
ಚೆನ್ನಾಗಿ ನಡೀತಾ ಇದೆ. ನನಗೆ 3.5 ಎಕರೆ ಜಮೀನಿದೆ. ನಾನು ಒಣ ಬೇಸಾಯ ಮಾಡೋದು. ನಮಗೆ 2016ರಕ್ಕೆ ಕೃಷಿ ಇಲಾಖೆಯಿಂದ ಭೀಮಾ ಫಸಲ ಯೋಜನೆಯಡಿ ಇನ್ಸೂರೆನ್ಸ್ ಬೆಳೆ ವಿಮೆ ಕಟ್ಟಿದ್ದು. ತೋಟಗಾರಿಕೆ ವತಿಯಿಂದ ನಮಗೆ ಮಾಹಿತಿ ಕೊಟ್ಟು ಎಲ್ಲ ಮಾಡಿದರು. ನಮಗೆ 2000 ಅವಾಗ ಮಳೆ ಹೋಗ್ಬಿಟ್ಟು ಬೆಳೆ ನಷ್ಟ ಆಯಿತು. 2017ರಕ್ಕೆ ನಮಗೆ ಬೆಳೆ ವಿಮೆ ದುಡ್ಡು 20,000 ರೂಪಾಯಿ ನಮಗೆ ಬಂತು. ಅದರಿಂದ ನಾವು ಮುಂದಿನ
सर, ज्ञानमूर्ति एक छोटा किसान है सर, इनके पास 3.5 एकड़ का जमीन है, सूखे जमीन है सर। ये एक सर 2016 में जब इन्होंने खेती करने शुरू किए थे तब डिपार्टमेंट, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट लोगों ने बताया कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का परिचय करवाया, इनका रजिस्ट्रेशन करवाया सर। 600 रुपये इन्होंने इंश्योरेंस प्रीमियम भरा। दुर्भाग्यवशात उस साल में बारिश की कमी की वजह से फसल का नष्ट हो गया सर। 2017 में इनको 20,500 रुपये इंश्योरेंस का पैसा मिल गया सर। इसी पैसे से इन्होंने बेटा का एजुकेशन के भी करवाया सर, कॉलेज में ज्वाइन किया है सर।
कितना पैसा मिला? कितना पैसा मिला?
20,500 मिला है सर।
30,000 रुपया।
हाँ सर। और सर 2017 में अच्छा बारिश हुआ, अच्छे फसल भी मिला है सर, वो संतुष्ट है सर।
आपके साथ और भी कोई लोग बैठे हैं?
हाँ सर, जयशंकर जी है,
ನಮಸ್ತೆ ಸರ್.
ಮಾತಾಡಿ।
ನಮಸ್ತೆ, ನಾನು ಜಯಶಂಕರ್ ಅಂತ, ನಾಗಶೆಟ್ಟಹಳ್ಳಿ, ಮಾಗಡಿ ತಾಲೂಕು. ನಾನು 2.75 ಎಕರೆ ಜಮೀನು ಹೊಂದಿದ್ದೀನಿ. ನಾನು ಒಣ ಬೇಸಾಯ ಮಾಡ್ತಾಯಿದ್ದೆ. ರಾಗಿ ಮತ್ತು ಜೋಳ, ಮಾವು ಬೆಳೀತಾ ಇದ್ದೆ. 2016ರಲ್ಲಿ ನಾನು ಕೃಷಿ ಇಲಾಖೆ ಮಾಹಿತಿಯಿಂದ ಫಸಲ್ ಬಿಮಾ ಯೋಜನೆ ಅಡಕ್ಕೆ ನನಗೆ ಸಂದೇಶ ಕೊಟ್ಟರು. ಅದರ ಪ್ರಕಾರ ನಾನು ಬ್ಯಾಂಕ್ ಖಾತೆಗೆ 600 ಚಿಲ್ಲರೆ ಹಣ ಪಾವತಿ ಮಾಡಿದೆ. 2017ರಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಬೆಳೆ ಹಾನಿ ಆಯಿತು. ಹಾನಿ ಆದಮೇಲೆ ನನಗೆ ಭಾರಿ ಕಂಗಾಲಾಗಿತ್ತು, ಬೆಳೆ ಹಾನಿ ಆಯ್ತಲ್ಲ ಅಂತ ಕಂಗಾಲಾಯಿತು. 2017ರಲ್ಲಿ ನನಗೆ 20,000 ಚಿಲ್ಲರೆ ಅದು ಮೊತ್ತ ಬಂತು, ಬ್ಯಾಂಕ್ ಖಾತೆಗೆ ನೇರವಾಗಿ ಬಂತು. ಅದನ್ನು ತಗೊಂಡು ಮುಂದಿನ ಬೆಳೆಗೆ ಅನುಕೂಲ ಆಯಿತು. ಮತ್ತು ನಾನು ಗೋಬರ್ ಗ್ಯಾಸ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡಿದ್ದೀನಿ, ಇದರಿಂದ ಒಳ್ಳೆಯ ಅನುಕೂಲ ಪಟ್ಟಿದ್ದೀನಿ. ಇದರಿಂದ ನಾನು ಮತ್ತೆ ಪ್ರತಿ ವರ್ಷ ಪ್ರೀಮಿಯಂ ಕಟ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ಮತ್ತು ನನ್ನ ಅಕ್ಕಪಕ್ಕದ ರೈತರುಗಳಿಗೂ ಸಹ ನಾನು ಸಲಹೆ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀನಿ. ಇದರಂತೆ ನನಗೆ ಉಪಯೋಗ ಆದಂತೆ ಮತ್ತೆ ರೈತರುಗಳಿಗೂ ಆ ಥರ ಉಪಯೋಗ ಆಗಲಿ ಅಂತ ನನ್ನ ಅಭಿಪ್ರಾಯ ಸರ್.
सर जयशंकर जी कह रहे हैं कि ये भी बहुत छोटे किसान है सर, 3 एकड़ से कम जमीन है, ड्राईलैंड से है सर, उसी गांव से है सर, नागशेट्टीहल्ली गांव से। इन्होंने भी क्रॉप इंश्योरेंस का लिया था सर 2016 में। उसी की वजह से इनको 2000 प्रधानमंत्री
प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना
ಹೌದು ಸರ್, ಹೌದು ಸರ್, ಹೌದು ಸರ್,
फसल बीमा योजना का रजिस्ट्रेशन करवाया था सर। 2017 में इनको 20,320 रुपए मिला सर परिहार के रूप में,
जमा कितना किया था?
600 रुपए सर।
600 रुपया जमा किया और 20,000 रुपया मिला।
हाँ सर।
ಹೌದು ಸರ್, ಹೌದು ಸರ್,
और सर इसी पैसा से इन्होंने 3 अच्छे काम किया सर। एक तो है सर गोबर गैस का कनेक्शन लिया है सर, दूसरा है सर एक छोटा सा स्प्रिंकलर इरिगेशन करवाया सर, इसी के थ्रू चारा और मकाई कल्टीवेट कर रहे हैं और गाय का भी खरीदा है सर।
हाँ।
ಹೌದು ಸರ್.
और तीसरा है सर बेटा का एजुकेशन के लिए भी पैसा खर्चा किया है सर। ये कह रहा है कि 2017 में इसी पैसे से इनका लाइवलीहुड स्टेटस अच्छा हुआ और संतुष्ट है सर।
देखिए, कृषि क्षेत्र में इंश्योरेंस की हालत पहले कितनी बदतर थी, ये सारे देश का पता है, सब किसानों को पता है, और किसान का विश्वास भी उठ गया था। किसान को कुछ नहीं मिलता था। फसल उगने से लेकर तैयारी तक का पूरा कालखंड मौसम से जुड़ी चिंता में बीत जाता है। मौसम की मार से हमारा किसान चिंता मुक्त हो, उसका विश्वास बना रहे, इसके लिए प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत न सिर्फ प्रीमियम कम किया बल्कि इंश्योरेंस का दायरा भी बढ़ा दिया गया। इस योजना के बाद अब प्रति किसान मिलने वाली क्लेम राशि डबल से 2 गुना से भी अधिक हो गई है। खरीफ सीजन की तुलना करें तो पिछली सरकार के 4 साल में कवरेज से हमारी सरकार के 4 साल में जो कुल कवरेज है उसमें करीब करीब 60-65% वृद्धि हुई है। अभी हमने देखा था कि जयरामैया जी कह रहे थे या कमलम्मा जी कह रही थी कि सॉइल हेल्थ कार्ड का कितना उन्होंने बखूबी उपयोग किया और जो उन्हें कितना लाभ हुआ।
कृषि के लिए जमीन की रक्षा हो, जमीन समृद्ध रहे, हमारी जमीन, हमारी धरती माता बीमार नहीं होनी चाहिए, वो तंदुरुस्त होनी चाहिए। इसके लिए सॉइल हेल्थ कार्ड शुरू किया गया। आज देश में करीब करीब 12.5 करोड़ से ज्यादा किसानों को सॉइल हेल्थ कार्ड बांटे जा चुके हैं। सॉइल हेल्थ कार्ड से मिल रही जानकारी के आधार पर जो किसान खेती कर रहे हैं उनकी पैदावार भी बढ़ रही है और खाद पर भी, दवाइयों पर भी खर्च कम हो रहा है। आइए हम जरा नॉर्थ ईस्ट चलते हैं, देश के पूर्वी क्षेत्र में हम सिक्किम चलते हैं। आप सबको मालूम होगा सिक्किम हमारे देश का पहला ऑर्गेनिक स्टेट बना है। पूरा राज्य केमिकल फर्टिलाइजर का उपयोग नहीं करता है, पूरा राज्य। और सिक्किम ने दुनिया में अपना नाम कमाया है। आइए सिक्किम में कुछ किसानों से बात करते हैं, उनके अनुभव सुनते हैं।
नमस्ते सर, मेरा नाम पेमकी लेप्चा है और मैं तिमपेम से हूँ और मेरे पास 0.3 पेमकी लेप्चा और पेमकी लेप्चा है सर।
क्या क्या शुभ नाम आपका?
और मेरे पास 0.3 हेक्टेयर ज़मीन है सर, उसमें मैं जैविक खेती करता हूँ सर।
हाँ बताइए।
पहले मेरे पास 50,000 ऐसा होता था साल में। अभी 2014 से मैं आईसार के साथ जुड़कर और वो लोग नई नई तकनीक सिखा के, वो पहले हम लोग खेत में कुछ नहीं लगाते थे धान काटने के बाद, अभी हम लोग वहाँ पे जीरो टेलेस में मटर गोभी ऐसा लगाते थे। और इसके बाद मेरा इनकम डबल हो गया सर, ईयरली 2 लाख हो है सर। और मेरा ये टेक्निक देखकर मेरे ग्रुप का दूसरा लोग भी वो काम कर रहा है और आसपास का दूसरा लोग भी ये अडॉप्ट कर रहे हैं जीरो टेलेस में। और सर मुझे महिंद्रा एग्री अवार्ड से, महिंद्रा से एग्री अवार्ड भी मिला था सर 2017 में।
वाह वाह,
नमस्ते।
हाँ बहुत बढ़िया काम किया आपने, आपकी आय भी बढ़ गई। आपके साथ और भी बहुत लोग बड़े उत्साह में दिखते हैं, कुछ कहना चाहते हैं ऐसा लग रहा है, बताइए।
जी सर।
नमस्कार सर,
नमस्ते।
मेरा नाम नीमश्रिंग लेप्चा है। मैं लोअर नामडोक पूर्व सिक्किम से हूँ। मेरा पास 6 एकड़ ज़मीन है और मैं उसमें जैविक अदरक का खेती करता हूँ। और लास्ट ईयर मैंने 6 क्विंटल अदरक अपने बाड़ी में खेती किया था।
आपके यहाँ अदरक तो बहुत फेमस है, आपका अदरक तो
तो सर ये अदरक लाया भी है और हाँ सर, और इसमें से हार्वेस्ट करने के बाद
लाया है, दिखता है। <laughs> जरा हाथ में लेकर के दिखाइए, सारे देश के किसान देखें कैसा अदरक होता है आपका।
सर अदरक ये है सर, ये अदरक है सिक्किम का मेजर क्रॉप जो जैविक खेती में एक नंबर में आते हैं सर।
हाँ हाँ,
और लास्ट ईयर मैंने इसको 6 क्विंटल अदरक लगाया था, तो इसको बहुत बढ़िया तरीका से आमदन हुआ। इसको 40 क्विंटल हुआ हार्वेस्ट करने के टाइम। तो पहले 40 क्विंटल हुआ सर, इससे पहले ऐसा नहीं होता था।
140 क्विंटल। हाँ,
लेकिन जब से ये 2014 से मैं ICRKV के नौकरी तादुंग से जुड़ा हूँ, तब से उन्होंने मुझे नया नया तकनीकी दी और नया नया टेक्नोलॉजी के माध्यम से मैं ये सब करने में सक्षम हुआ। मैं ICRKV के नौकरी को धन्यवाद ज्ञापन करना चाहता हूँ और प्रधानमंत्री आपको भी धन्यवाद करना चाहता हूँ, क्योंकि हम जैसा गरीब एक फार्मर्स को भी इस मुकाम तक लाने में आप सभी लोगों का योगदान बहुत अहम है। और इसके अलावा मैं
देखिए देखिए, ऐसा नहीं है, कोई किसान को आगे नहीं लाता है। सचमुच में किसान देश को आगे लाता है। पूरा देश जो आगे बढ़ा है वो आप लोगों के कारण बढ़ा है, किसानों के कारण बढ़ा है, आपकी मेहनत के कारण बढ़ा है। और आपने तो ये कमाल करके दिया है, आधुनिक ऑर्गेनिक खेती कर रहे हैं और आपने एक बहुत बड़ा देश का नाम भी रोशन किया है।
और हाँ।
और सरकार परंपरागत कृषि विकास योजना के अंतर्गत ऑर्गेनिक फार्मिंग को पूरे देश में प्रोत्साहित करने में जुटी है। विशेष रूप से हमारे जो हिमालयन स्टेट है, उत्तर पूर्व को ऑर्गेनिक खेती के हब के तौर पर विकसित किया जा रहा है। आज देश में 22 लाख हेक्टेयर से ज्यादा जमीन पर ऑर्गेनिक फार्मिंग होती है, जो 2013-14 में सिर्फ 7 लाख हेक्टेयर थी। और मैं मानता हूं कि ये अपने आप में बहुत बड़ा काम हो रहा है। आइए हम पश्चिम बंगाल चलते हैं, वहां पर भी हमारे किसान भाइयों बहनों से बात करेंगे।
नमस्ते प्रधानमंत्री जी।
नमस्ते जी। नमस्ते।
मैं विकास गिरी हूँ, दक्षिण विकास गिरी।
क्या शुभ नाम?
मैं
नमस्कार बाबू, आपने কেমন আছেন?
नमस्कार, ভালো আছি, আপনি কেমন আছেন सर?
ভালো আছেন।
मैं एक फिश फार्मर हूँ, मैं प्रोग्रेसिव फिश फार्मर हूँ। पहले तो मैं ग्रेजुएशन पास करने के बाद नौकरी ढूंढ रहा था, उस टाइम पे नौकरी।
ये असली असली मछली रखी है कि?
हाँ सर, आपको दिखाने के लिए सर,
अच्छा,
झींगा अपने खेत से।
हाँ, झींगा भी लाए हैं।
हाँ हाँ हाँ
तो बंगाली लोगों के तो मुंह में पानी छूट गया होगा।
सर, मैं एक मछली पालक हूँ। तो मैं ग्रेजुएशन पास करने के बाद नौकरी ढूंढ रहा था, उस टाइम पे नौकरी नहीं मिला, बहुत कोशिश किया। उसके बाद थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा करके झींगा पालन और मछली पालन लेके उत्साह आए मुझ पे। फिर मैं निमपीठ केवीके के साथ संपर्क में आया, वहां पे 7 दिन का करीबन ट्रेनिंग लिया। वहां से मैं मछली पालन और मछली का हैचरी, मतलब मछली का बीज तैयार करने के लिए जो प्रयुक्त मतलब टेक्नोलॉजी है वो मैं सीखा। उसके बाद मैं मछली पालन और मछली का हैचरी लगाया अपना खुद।
फिर वहां से अभी हम लोग देसी वाला जो मांगूर है उसका बीज तैयार कर रहे हैं। मैं लाया हूँ मेरे हैचरी से दिखाने के लिए सर आपको, ये सब मांगूर का सीड हम लोग का हैचरी में तैयार किया हुआ है। और सर कवई, देसी वाला जो कवई है उसका भी हम बीज तैयार कर रहे हैं। तैयार करने के बाद सर इसको ऐसे ऑक्सीजन पैकिंग करके फ्लाइट के माध्यम से सारा देश भर, केरला से लेकर सर हिमाचल से लेकर सिक्किम तक, जहां पे हम लोग का कस्टमर है वहां से बाई फ्लाइट चला जाता है मछली का जो बच्चा है। हम लोग इंटरनेट
ऑक्सीजन फील करते कैसे हैं?
इसमें ऑक्सीजन सर ये पॉलीथीन पैकेट के अंदर में मछली और पानी देके उसके बाद ऑक्सीजन इसमें डालते हैं, जो मतलब जो ऑक्सीजन हॉस्पिटल के लिए यूज होता है वो ऑक्सीजन डाल के उसको पैकिंग करके फ्लाइट में हम लोग जितना भी एयरपोर्ट है हम लोग का कस्टमर है वहां पे भेजते।
हाँ हाँ हाँ।